नमस्कार आप देख रहे हैं नियूज बैयार और मैं हूँ अभिशेक मिस्रा लोग जनसक्ति पाटी राम विलास के रास्टी अध्यक चिराग पासवान ने मुलाकात की है राजत सुप्रीमो लालू प्रसाद यादो से चिराग पासवान लालू प्रसाद यादो से दिल्ली क एमस में मिले हैं चिराग पासवान के साथ उनकी मा रिना पासवान भी थी और दिल्ली एमस जाकर उन्होंने राजत सुप्रीमो लालू प्रसाद यादो का हाल जाना है मुलाकात के बाद उन्होंने लालू की सेहत को लेकर एक कछी खुश खबरी भी दी है चिराग पासवा की सेहत में पहले से सुधार है. मैं इस वर से प्रात्ना करता हूं कि प्रभू उन्हें स्वास्थ लाब प्रदान करें. तो राज़त सुप्रिमों लालू प्रसाद यादों से चिराग पासवान की मुलाकात हुई है और ये दूसरी बार है जब चिराग पासवान अस्पताल पर जाकर उन्होंने लालू प्रसाद यादो का हाल जाना है इससे पहले लालू यादो जब पट्ना के पारस हस्पताल के I.C.U. में भरती थे तो चिराक पासवान कोंचे थे अपनी पाटी के कुछ नेताओं के साथ लालू यादो की सेहत का हाल जामने वहाँ लालू यादो की तबियत ज़्यादा खराब थी तेजस्पी यादो, तेजपरताप यादो, रावणी देवी और मिशा भारती से उनकी मुलाकात हुई थी मुलाकात के बाद चिराक पासवान ने बताया था कि लालू यादो के परिवार के साथ सदस्रों के साथ उनकी मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है और उन्होंने लालू की सेहत की कामना भी की थी तो लालू यादो लगतार अस्पताल में भरती हैं पहले पटना के पारस अस्पताल में रहें और उसके बाद उनको एयर लिप्ट करके दिल्ली ले जाया गया दिल्ली एम्स में भरती हैं और वहां से लगतार अच्छी खबरे आ रही है लालू यादो की सेहत को लेकर खबर यह ऐ कि लालू यादो सोस्थ हो रहे हैं और सबसे बड़ी खुश्खबरी उनकी बिटिया मीसा भारती ने दी थी कि लालू यादो अब उटकर बैठ रहे हैं पहले ये खबर आए कि उनकी बोडि लोक हो गई है लोग चिंता में थे लेकिन मिशा भार्ती ने तस्वीर पोस्ट की लालू यादो ठीक ठाक रजर आ रहे थे और उन्होंने कहा कि सहारा देकर लालू यादो खड़े भी हो पा रहे हैं तो लगातार लालू की सहत को लेकर अच्छी खबरे आ रही है और चाहे पटना का अस्पताल हो चाहे दिल्ली का अस्पताल हो लालू यादो से मिलने वाले लोगों का थाता लगा हुआ है इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल